किसान भाईो नमस्कार, मैं पिन सिंग, आप सभी भाईों का आपके अपने चैनल, इंडियन फार्मिंग ज्यान में एक अबर फिर से स्वागत है किसान भाईो धान की खेती करने वाले किसानों के लिए गंधी बग कीट एक मुक्ष समस्या है इस कीट का अकरमण धान की फसल में बाली निकलने के बाद परागन के लिए होने के बाद होता है या बाली के दानों का दूथ पी जाती है जिससे दानों में चावल नहीं बनता है जिसका सीधा असर पैदावारी पर पढ़ता है बहुत से किसानों का काना है कि हम इस कीट की रोग थाम के लिए जिस दवा का इस्प्रे करते हैं वह या तो काम नहीं करती है या काम करती है तो भी दो से तीन दिन में फिर से इस कीट का अक्रमन हो जाता है सर जी कोई ऐसा कीट नासक बताएं जिसके इस्प्रे से लंबे समय तक इस कीट का प्रभावी रोग थाम हो सके और बार बार दवा का इस्प्रे भी ने करना पड़े तो किसान वाई ओ आज हम आप लोगों के बात को ध्यान में रखते हुए तीन ऐसे कीट नासक के बारे में पुली टेल में जानते हैं पहले नंबर पर बात करते हैं सेंजेंटा कमपनी की एक कीट नासक है जिसका नाम है कराटे जिसमें लेमडा सालो त्रेन पांच परशा तीसी कीट नासक रसायन है या डोडे की सुन्डी तेला चुर्दा पत्ती मोड़ तनावः फल्चेदर गं किसान गंदी कीट की नियंतरन के लिए 100 से लेकर 200 ml प्रतियकर मातरा लेते हैं या दवा सरीर पर लगने पर थोड़ा जलन पैदा कर सकती है इसलिए पूरे सरीर को ढखकर ही इस दवा का इस्प्रे करें दूसरे नंबर पर बात करते हैं ट्रापकल कमपनी का एक कीट नासक ह प्रतियकर मातरा लेते हैं तीसरे नंबर पर बात करते हैं घड़ा कमपनी की एक किट नासक है जिसका नाम है हमला 550 हमला में कुलोर पारिफास 50% प्लस साइपर में 35% इसी रसायन है या डोडे की सुन्डी तना छेदक फल छेदक चुर्दा माहू फलमक्खी पत्ती मोड़क भिरिंग, गंधी कीट, सफेद मक्खी याद कीटों की रोगठाम करने में सच्चम है यह अभी किसानों के बीच में काफी पापुलर कीट नासक है इसमें दो रसायनों का कम्बिनेशन होने के करां बहुत तेजी गती से कीटों को निप्टा कर फसल को कीट मुक्त कर देता ह धान की खेती करने वाले किसान प्रती एकड 100 से लेकर 150 से मेल हमला का इस्तिमाल करते हैं किसान वाई हो यह तीनों कीट नासक दवाएं बढ़िया रेजल्ट देने में सच्चम है लंबे समय तक इनका फसल में असर भी बना रहता है गंधी कीट के लिए इन तीनों में से किस का भी इस्तिमाल विश्वास के साथ कर सकते हैं किसान वाई हो जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद